आज एक हम चेप्टर स्टार्ट करेंगे और मुस्ट फिक्वरेंटली आस्किंग इन दा एक्जामनेशन मैंनेजमेंट अकाउंट में जिसका नाम है मारा स्टेंडर्ड कॉस्टिंग पहले हम समझ लेते हैं सरे स्टेंडर्ड का मतलब क्या है स्टेंडर्ड का मतलब है बजट सर और थोड़ा डिटेल में जाते हैं इसके बजट का मतलब है पहले से अंदाजा पहले से अंदाजा तो जो स्टेंडर्ड कॉस्टिंग है हम किसी भी प्रोड़क्ट को इस चेप्टर में हमें सिखाये जाता है कि हर बार हमारे साथ दिक्कत क्या आती है कि जब कभी भी हम अंदाजा लगाते हैं कि यह इतने में इतना काम हो जाएगा अब घर की बात कर लो घर के अंदर देखोगे जो रोटी बनती है खाना बनता है डीली उसमें से मैं रोटी का एक्जामपल ले लेता हूँ आमुमन मेरे घर में देखा जाता है कि या तो वो कम पड़ जाएगा या वो ज्यादा हो जाएगा बहुत रेर केस होता है कि बोलते हैं आज बराबर हो गया सारा कुछ नहीं बचा आज तो हम जो काम स्टार्ट करते हैं वो दिमाग में लेके चलते कि भाईया दस रोटी बनानी है लेकिन उसका यूसेज का नहीं पता ग्यारा भी हो जाए और आठ भी हो तो स्टेंडर्ड का मतलब होता है काम करने से पहले जो हम सोच के बैठते हैं कि इतना खर्चा होगा उसे बोला जाता है स्टेंडर्ड तो यानि सर हमें हर बार क्या सोचना पड़ता है जी हां हमें काम करने से पहले हमेशा सोचना पड़ता है कि कितना खर्चा होगा जब costing की बात करें तो costing के अंदर जब आता है तो हमें यह सिखाये जाता है कि सर आप maximum output निकालिए और minimum resource को use करते हुए costing यही है कि आप किसी product के cost को इतना minimize कर दीजिए इतना कम कर दीजिए कि हम market में compete कर पाया अब इस chapter को बनाने का इस chapter को पढ़ने का mean मकसद यही है suppose करो के मुझे कोई product बनाना है अब एक product मैंने सोचा था कि भाया हम 20 unit बनाएंगे या हम घर का example ले लेते हैं आटा गूता रोटी बनाने से पहले आटे को गिला करते हैं उस टाइम पे अंदाजा होती है सबसे पूछ भी लेते हैं कितने कितने रोटी खाऊगे उसी के हिसाब से आटे को गिला किया जाता है हम पूछ लेते हैं कि भाया तुम चार खाऊगे तुम पांच खाऊगे तुम छे खाऊगे तो मैंने 20 रोटी के लिए तयार किया हिसाब किताब सबसे पूछा सबकी काउंटिंग घर वालों के सभी परिवार ने जितने बताएं उनको जोड के भाया हमें 20 रोटी बनानी थे लेकिन जब मैं बनाने के लिए गया तो एक्चुल एक्चुल मैंने 21 बना लिए सर बीस बनाना था तो एक्चुल 21 कैसे जब आटे को घीला किया जाएगा तो एक्चुल पता नहीं था कितना थोड़ा बहुत जादा कम हो सकता है तो एक्चुल 21 हुआ इससे हमारा क्या हुआ एक एक्च्ट्रा बच गिया तो सर यजो डिफरेंस हर बार आएगा इससे बहुत हर बार वीस्ट जाएगाव घर की बरबाती होगी हर बार गर की समान की बरबादी होगी इसी तरह organization में company में manufacturing department में हर बार waste होगा तो हम उसको study करते हैं कि ऐसा क्या कारण रहा कि हमने सोचा इतना और हमने बना इतना दिया इन दोनों के बीच में जो difference आ रहा है that is standard हमने सोचा था standard यानि budget को मैं बोल सकता हूं सोचना हमने सोचा था जितना actual मतलब काम हुआ काम हुआ इतना इसके पीछे क्या कारण है क्या logic है क्या ये material के बज़े से हो रहे है क्या ये rate के बढ़ने के बज़े से हो रहे है क्या ये हमारा mix product के बज़े से हो रहे है तो हर एक detail concept को हम study करने वाले इसमें standard costing में है हालाकि ये chapter थोड़ा सा बहुत बच्चे बोलते हैं मुस्किल है बहुत बच्चे बोलते हैं कुछ नहीं यह formula याद हो तो आसान हो exam के point of view से management में important chapter है no doubt अब इसके अंदर जब इसके बीच में difference आया तो धीरे धीरे study करते करते हमने देखा के भाईया अगर हम किसी product का sales की value अगर निकालते हैं तो sales क्या होता है या मैं किसी भी profit क्योंकि ultimately हमें जो conclusion होता है वो profit को करना है तो किसी product के अगर हम profit की बात करें हम सोचके चलेंगे भी या एक unit बेचेंगे इतना profit आएगा तो वहां पे cost sales minus क्या होगा cost हमने predict किया था कि हमारा profit 5000 करोड का होना है लेकिन इतना हो नहीं पाया तो इसका जिम्मेदार इसका responsible कौन है सर इसका जिम्मेदार या तो sales है या फिर हमारा cost है इसका जिम्मेदार जो हमने सोचा था ये हम कर नहीं पाये तो इसका responsible कौन है profit क्यों नहीं कमा पाए या तो हमारी sale कम रही होगी जितना सोचा उतनी नहीं रही या cost हो सकता है sale तो उतनी हुई लेकिन हमारा costing high हो गया तो हम इसी तरीके से सर कौन जिम्मेदार है अगर cost को आप जिम्मेदार मानते हो तो इसके अंदर cost के अंदर बड़े सारे element है उस element में से कौन सा element responsible है क्या हमारा material element responsible है क्या labor की वज़े से हुआ या फिर और other खर्चे जिसे overhead बोलते है तो अगर material की वज़े से हमारा profit achieve नहीं हो पाया है तो हमें चेक करना चाहिए कि गलती कहां है तो सेल्स में है तो सेल्स को देखेंगे लेकिन जब cost को देखने जाएंगे तो cost के अंदर हमारे या तो material ज़्यादा यूज हो गया या material का price बढ़ गया ये reason हो सकते है labor unnecessary उन्होंने time खाली बिकार किया या फिर labor का wage rate बढ़ गया होगा कि ओवर हैड और अदर जो खर्चें हैं उसके अंदर भी सेम हो सकता है कि हमने ध्यान नहीं दिया वेस्टेज हो गया क्या हुआ तो यह इसमें से कौन सा responsible है सर अगर आपको पता चल जाता है कौन responsible है तो material के अंदर भी दो लोग responsible हो सकते हैं दो हमारे components हो सकते हैं या तो price के वज़े से हो सकता है या फिर हमारा use के वज़े से हो सकता है या तो price के वज़े से हो सकता है सर या फिर हमारा use के वज़े से हो सकता है अगर हम price की बात करें या use की बात करें price की बात है तो फिर ठीक है यूज की बात करें तो अब यहां पे यूसेज की बात करें तो हमारे और भी दो components आ जाते हैं सपोज करो अभी हम simple simple यहां तक का topic हम समझ रहे हैं क्या पता हो सकता A B और C मान लो आपका एक बर्गर बनाने के लिए हमें एक component नहीं चाहिए कुछ product ऐसा होता जो एक ही component में बन जाता है जैसे रोटी आटा चाहिए बात खत्म लेकिन अगर मैं पीजा की बात करूं तो एक component नहीं चाहिए काफी सारे उसके अंदर material चाहिए तो सर पीजा की अगर हम बात करें तो ए लगता है हमारा एक किलो भी लगता है हमारा दो किलो यानि ए हमने मान लिया bread लग रहा है भी हमने मान लिया किसके अंदर चैप्शिबम या फिर onion वगरा कुछ भी लग रहा है और अगर सी मान लेते हैं आधह किलो यह लगना चाहिए तो हमें ये एक तरीके से तीनों चीजे लगा देते हैं साड़े तीन किलो तब हमें जाके पता चल पाता है साड़े तीन किलो तब जाके हमें पता चल पाता है कि कितना खर्चा क्या हुआ है अब इसके अंदर से या तो A जिम्मेदार होगा या B जिम्मेदार होगा या C जिम्मेदार होगा मेरे profit को नहीं अचीव करने में तो यानि इसे बोला जाता है mix तो सर, mix के अंदर भी हम सभी को compare करेंगे जिसको हम material mix या material yield variance बोलते हैं तो सर, इसके अंदर देख रहे हो आप कितना detail में हम discussion करने जा रहे हैं के अंदर भी काफी सारे components हो सकते हैं labor का rate हो सकता है responsible labor का R हो सकता है responsible overhead में भी rate responsible हो सकता है overhead हमारा expense responsible हो सकता है तो इनहीं सभी को detail में discuss करेंगे बाकि इस chapter के अंदर सबसे ज़्यादा exam में पूछे जाने वाला सवाल जो है वो material जो की दो class में हमारा खतम हो जाना है आज और अगली class के अंदर सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला exam में material और material ही आता है maximum करेंगे हम सारा लेकिन material हमारा आता है तो हम सारा करेंगे लेकिन मैं पहले से बता दूँ कि आपको किस तरीके से तयारी करनी है तो यानि सर मैं एक सिंपल सा सवाल पूछता हूं इस्टेंडर्ड मेरे 1000 unit खर्च हुए actual मेरे 1200 लग गए अब बताइए जो हमारा standard और actual को compare करें हमेंने सोचा था के 1000 kg किसी समान लगे गा लेकिन लग गए 1200 तो हमने 200 एक्स्ट्रा लगा दिया यानि standard से और actual को compare करें तो हमारे favor में है या unfavor में है एक चीज बताइए standard और actual तो यहाँ पे आप बोलोगे सर यहाँ पे हमारे favor में नहीं रहा हमारी लापरवाई के वज़े से 200 तो इसको हम A से denote करेंगे that is adverse सेम अगर मैं कहूं के मैंने सोचा था 1000 लेकिन हमने 800 में ही निप्टा दिया तो 200 जो बच गए तो यह हमारे favorable में तो यानि हमारी सोच से और standard की सोच से हमारी standard की सोच से actual अगर actual हमारी सोच से कम है तो हमारे favorable में बात करेंगे उसे F से denote करेंगे और ज्यादा है हम से हमारे सोच से ज्यादा खर्चा हो गया इसे adverse या फिर आपका negative में हम बात करेंगे तो इसी के लिए formula के लिए हम आगे चलते हैं क्या क्या पढ़ने वाले हैं mainly कैसे कैसे पढ़ेंगे वह चीज़े देखते हैं बड़ा simple सा है क्योंकि इसमें जब तक practical question ना कराओ तो ज्यादा clarity नहीं मिलता मैं आप सभी बच्चों को कहूंगा कि formula को एक पेज पे लिखिए ताकि revision में आपको बहतर रहे और आप easily revise कर पाऊं तो अगर मैं formula की बात करूं तो material price variance material cost variance की हम बात करते हैं एक एक करके सीखते जाएंगे formula बाद में समझेंगे पहले हम practical कर लेंगे material cost variance यानि cost की बात करें तो cost क्या होता है किसी की अगर मैं cost की बात करूं तो sir cost होता क्या है ये बता दीजिए अगर आपने 1000 kg समान खरीदा है पांच रुपे के हिसाब से तो बताईए आपको cost कितना पढ़ा 1000 kg आपने समान खरीदा है पांच रुपे के हिसाब से तो आपको उस unit का cost कितना पढ़ा तो जवाब है sir उस unit का cost हमें पढ़ा कितने का sir 1000 kg 5 के हिसाब से खरीदा है तो 5000 कि भीया आपको 1000 kg खरीदते और आपका कीमत मार्केट में यह रहता 5 रुपए, लेकिन एक्चुल ऐसा नहीं हुआ, एक्चुल यह हुआ कि आपने 950 kg खरीदे, लेकिन जो रेट था, वो मिला मुझे 7 रुपए के इसाब से, जो रेट मिला मुझे 7 रुपए के इसाब से, यह एक्चुल में कॉस्ट कितने की आई आपकी साथ रुपे के हिसाब से तो आंसर हो आ गया सर साक्षी ने जवाब दे दिया दिपक ने भी जवाब दे दिया 66.50 का 66.50 का अब हम अगर हम material cost variances यहाँ पर word यूज है variance का मतलब changes सो सर material price में अगर changes की बात करें तो भाया लगना था 5000 और actual लग गया तो इसका मतलब जो मेरा यहाँ पर आ गया 16.50 यह हमारे favor की बात नहीं कर रहा यह हमारे लिए adverse माना जाएगा तो यानि material uses कैसे निकालेंगे आप that is standard था तो यह है standard quantity यह है standard price तो standard quantity को और standard price को आप multiply करेंगे तो एक standard cost आ जाएगा फिर है यह actual quantity और यह है actual price तो सर actual quantity और actual price को multiply अगर करते हैं तो आपका actual cost आ जाएगा तो यानि standard cost minus actual cost तो मैं यहाँ पर कह सकता हूँ इसका एक और formula के सर std कर देता हूँ standard cost माइनस में actual cost तो मेरे हिसाब से आप समझ पार रहे होंगे मैं क्या बताने की कोसिस कर रहा हूँ यहां पर हाला कि कुछ abbreviation मैंने यहां लिखे हैं जो कि आपको समझना है घुमा फिरा के वही abbreviation यूज होने है तो मैं लिख देता हूँ यहां पर abbreviation क्या क्या यूज किये है सर mcb है आपका mcb की full form अगर पूछेंगे तो material cost variance sq होता है हमारा standard quantity मैं लिख देता हूँ कहां लिखें यहां लिख देते हैं क्योंकि यह साइट तो यूज करना नहीं है sq अगर मैं बोलू तो सर sq जो होगा वो होगा हमारा standard quantity std कर देता हूँ और quantity qty अगर हम बात करें s p का तो वो होगा सर standard price अगर हम बात करें aq का तो वो होगा हमारा actual quantity अगर हम बात करें sir a p का तो वो होगा हमारा actual price अगर हम बात करें a p का तो वो होगा हमारा actual price जो यूज किया है मैंने सवाल में तो हम पहले एक एक करके धीरे धीरे करके सवाल करेंगे पहले मैं material cost variance निकालने का एक सवाल देख लेते हैं material cost variance निकालने का एक सवाल देखते हैं पहले सवाल को करने का एक standard सा format रखेंगे सबसे पहले इसके अंदर main होता है कि हमें prepare कर लेना चाहिए sir क्या prepare करना चाहिए sir सबसे पहले हमें इसके अंदर prepare कर लेना चाहिए सबसे पहले अरेंज करते हैं सबसे पहले जी हाँ अगर आपने डेटा अरेंज कर लिया तो सवाल में कोई जान नहीं बसता कोई हिम्मत नहीं बसता सर समझा नहीं यहां पर हम लिखेंगे आउट पूट यहां पर सारी डिटेल डालेंगे स्टेंडर्ड के हिसाफ से और इस साइड में सारी डिटेल डालेंगे एक्चुल के हिसाफ से यहां पर हम रखेंगे क्वांटिटी फिर rate फिर हम लिखेंगे total फिर again यहाँ पर quantity फिर rate फिर total हमें पहले सर डेटा तयार करना है अगर हमने डेटा तयार कर लिया तो हमारा काम खतम फिर तो formula लगाने है formula क्या हो जो हमने समझा है वही होना है डेटा कैसे तयार किया जाएगा इस सवाल की मदद से देखते हैं कहता है the standard cost card show standard cost के हिसाब से the following detail relating the material needed 1 kg of ground net oil एक किलो हमें material के लिए लगता है यहाँ पर कहता है quantity of ground net required हमें चाहिए 3 kg का और जो प्राइज है वो है हमारा यह तो यह सर स्टेंडर्ड है कहता है के हमें requirement 3 kg का है प्रोडक्ट को बनाने के लिए और हमारा प्राइज है हमारा टू-पॉंट-फाइब के जीगा तो सर आपको 3 kg चाहिए तो प्राइज है हमारा टू-पॉंट-फाइब का तो टोटल कितना लग जाएगा वो हम देखेंगे टोटल कितना लग जाएगा वो हम देखेंगे या तो फिर हम इसको एक मिनिट इधर कर लो मैं दुबारा रिपीड कर दूँ सवाल को सर कहता है कि relating to material needed produce 1 kg 1 kg को बनाने के लिए ये खर्चा आनात्य है एक किलो बन पाएगा इसमें जो भी बनेगा कहता है actual production data कितने बनाएं सर 1000 kg quantity material use 35 kg और जो material हमने uses कर दिया है वो कितना किया है 35 kg का तो quantity material use की बात करें तो वो कितना था सर 35 kg ये हमने use किया सर 35 kg का तीन रुपे के हिसाब किताब से मिला हमें multiply कर देंगे तो 10,500 का खर्चा हुआ यानि 1000 kg produce किया है अब आप मुझे बताइए कि अगर मैं 1000 kg standard के हिसाब से चलता तो कितना लगता तो सर 1000 kg अगर बनाना है तो अगर आपका 1 kg में 3 kg लग रहा है तो 1000 kg बनाने के लिए material तो आपका इस्तमाल होना चाहिए तीन के हिसाब से 3000 हमारा material इस्तमाल होना चाहिए था 3000 standard का हिसाब से प्राइज तर 2.5 लगना चाहिए था देखा जाए total किया जाए तो कितना होता है 6000 7500 का खर्चा आना चाहिए यानि कहने का मतलब है सर standard के according आपका कितने का खर्चा आना चाहिए 7500 का लेकिन आपने actual कितना कर दिया सर 10500 का हमें निकालना क्या है सर material cost variance material cost variance क्या कहता है ये ये कहता है कि standard cost ले लीजिए आप उसमें से minus कर दीजिए आप actual cost सर standard cost क्या है सर standard cost आ गया हमारा 7500 रुपए होना चाहिए actual cost हमारा 10500 लगा तो ये हमारे adverse आ गया adverse कितने खा गया सर 3000 रुपए का हमारा ये adverse रहा यानि material cost variance हमारा 3000 का adverse रहा अब इसको अगर detail में जानना है कि सर ये 3000 का जिम्मेदार जो हुआ extra लग गया इसका responsible price है या फिर quantity है तो apparently आप देख रहे हो कि सर इसका जिम्मेदार price भी है और quantity भी है क्योंकि हमने सोचा था 3000 किलो लगे 3500 हमने सोचा था रुपए हमने लगे कितने हमारे तीन रुपए हमें लगा तीन रुपए तो हमने पहला सवाल जो देखा था यहां पे तो देखिए हमने material cost variance निकाल लि अब हमें चेक करना होगा कि material कितना जिम्मेदार है material का price और हमारा कितना responsible है material का इस्तमाल तो material का price निकालने के लिए मैंने बोला है कि भाई आप एक पर price के लिए standard price चेक कर लीजिए उसमें से actual price मान लीजिए और इससे पता चल जाएगा यानि बहुत सीधी सी बात है मैं इसी सवाल में पहले के बाद दूसरा material price variance पूछना चाहता हूँ ये कितना जिम्मेदार है तो formula कहता है standard price आपका कितना लगा minus में actual price यानि आपका price जिम्मेदार है और total कितना price का impact आएगा तो multiply कर दीजिए आप actual quantity से क्योंकि price का जिम्मेदार है सर 50 पैसे लेकिन overall पैसे के terms में बात करें कितना जिम्मेदार है तो किस से multiply करोगे क्योंकि आपने 35 quantity खरीदे होंगे actual तो यहाँ पे standard price की बात करें तो हमारा आता है सर 2.5 minus में 3 into में हमारा आ जाएगा 35 तो यह responsible हमारे कितने 50 पैसे यानि 1750 रुपे adverse के लिए यह responsible है 1750 रुपे adverse के लिए यह responsible है अगला हमारा सवाल आता है कि चलिए सर material cost overall हमारा यह था तो overall हमारा यह था difference लेकिन अगर आगे देखा जाए तो price के हिसाब से कितना difference रहा सर तो price के हिसाब से अब हमने check कर लिया अब बोलता है कि भाईया आप बताओ material का usage कितना responsible है तो material का usage का formula होता है हमारा standard quantity into my actual quantity minus my actual quantity into standard price क्या आपको कितना दिया गया था और आपका actual कितना हुआ और आपको इतने से करना चाहिए था यानि सर यहाँ पे अगर formula लिखू मैं material usage variance तो होगा सर आपका usage यानि standard quantity कितना लगना चाहिए minus actual quantity आपने कितना लगाया है और अगर standard price से होता तो कितना होता तो सर यहाँ पे देखा जाए तो 3000 में से minus कर देंगे 3500 actual और standard price मेरा given है 3 रुपे के हिसाब से 2.5 के हिसाब से होना चाहिए तो सर 500 गुणा में 2.5 तो कितना आगया यह 1250 यानि 1250 ये भी adverse यानि सर हमारा total अगर देखा जाए variances की हम बात करें total की अगर हम बात करते हैं सर अगर हम total की बात करते हैं तो total में देखा गया कि हमारा 3000 रुपे का फरक आया लेकिन इस 3000 के लिए कौन-कौन responsible है तो यहाँ से पता चल गया कि सर इसके लिए हमारा price responsible है 1750 रुपे लेकिन price ही सर्फ responsible नहीं है हमने लापरवाई करी है material usage में भी और material जो हमारा usage responsible है वो सर है हमारा total कितना 1250 अब इन दोनों को अगर जोड़ दे तो total कितना हो गया 3000 रुपे यानि सर इससे एक बात और सिध हो जाता है एक बात और प्रूफ हो जाना है इससे क्या सर एक बात और प्रूफ हो जाना है कि सर material cost variance is equal to material price variance plus material usage variance अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो आपको जो result मिलता है वो इन दोनों को जोड़ होता है हमने क्या करा पहले सबसे पहले cost निकाल लिया तो ये थोड़ा सा detail answer नहीं हुआ अब देख लिया price कितना responsible है और cost तो ये सवाल exam में direct direct पूछा जाता है आपसे आपको इसके लिए formula याद होना चाहिए या formula आपको समझ में आ गया हो तो बात बन सकती है तो इस तरीके से हमारा रहता है ये सारा का सारा point बताईए कोई doubt कोई doubt है इसमें तो बताईए आप इसको check कर सकते सर माइनस तीन हजार ही आएगा माइनस तीन हजार कैसे आएगा सर आप check कर ये इसको 1750 माइनस का जिम्मेदार और 1250 माइनस का ये जिम्मेदार ultimately 3000 रुपे हमारा adverse हा गया माइनस का ये answer को check करने का एक तरीका है और भी कुछ सवाल हम करेंगे